नमस्कार न्यूस इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूं कवीता मिश्रा चली शुरुवात करते हैं दिनवर की खास ख़बरों से प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी नमामी गंगी प्रोजेक्ट की समेक्षा के लिए आज कानपूर गए है एरपोर्ट पर सीम योगी और यूपी बीजेपी नेताओ ने पीम मोदी का स्वागत किया प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी के अधिक्षता में कानपूर में नैशनल गंगा काउंसलिंग की बैठक की गई निमामी गंगा प्रोजेक्ट पर आयोजित इस बैठक में यूपी के सीम योगी आदितेनाद उत्राखंड के मुखे मंत्री त्रिवेदी सिंग रावा शामिल हुए इस बैठक में नितिश कुमार को भी पहुंचना था लेकिन नितिश कुमार ने अपना कानपूर दौर आ हम भारत की लोकतंतर में यकीन करते हैं नागरिक्ता संशोधन बिल की पूरी प्रक्रिया को संसत के दोनों सतनों से मंजूरी मिली है और मैं उस दौरान खुद भारत की संसत में मौजूद था कॉंग्रेस के पूर्वा द्यक्ष राहूल गांदी ने आन मोधी सरकार पर जम करने शानत साथा आर्थ वेवस्था बेरोजगारी कानुन वेवस्था सही तमाम मुद्दों को लेकर राहूल गांदी ने प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी को आड़े हाथ लिया आपको पता दे कि दिल्ली के राम निला मैदान में आयोजित कॉंग्रेस की भारत बच्चाओ रैली में कॉंग्रेस लेता राहूल गांदी ने मौजूद कारेकरताओं को बबबर शेर और शेर्मिया कहकर समोधित किया उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस का कार्य करता किसी से नहीं डरता इसके साथ ही राहूल गांधी ने कहा कि मेरा नाम राहूल सावरकर नहीं राहूल गांधी है कॉंग्रेस के वारिस्ट नेता और पूर्व केंद्री मंत्री जाराम रमेश और त्रेणमूल कॉंग्रेस की सांसन महुआ मोहित्रा ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल कर नागरिक संशोधन कानून को चुनौती दी है जाराम की याचिका में मांगी गई है कि सुप्रीम कोर्ट नागरिक्ता संशोधन कानून 2019 को समानता कि अधिकार का उलंगन करने वाला ठहराते हुए रद्ध गोशित करें इसके लावा कोर्ट गोशित करें कि यह कानून 1985 के असम समझोते की खिलाब है कॉंग्रेस महासची प्रियांका गांधी वाडरा ने नागरिक्ता संशोधन कानून को लेगर आज नरेंदर मोधी सरकार पर ठीखा हमलाग करते हुए अपील की कि सम्मिधान को बचाने और देश को विभाजन से बचाने के लिए सभी आवाज उठाएं प्रियांका ने कॉंग्रेस की और से आयोजित भारत बचा और रेली में कहा कि या देश प्रेम का देश है अहिंसा का देश है युवाओ के सपनों का देश है ये ऐसा देश है जिसके पौजी देश के लिए जान देने का ज़ज़वा रखते हैं प्रियांका ने कहा हमें इस देश को वशाना है क्योंकि इस पर एक ऐसी सरकार का साया है जिसमें समानता नहीं है प्रियांका ने कहा पहले पूरी दुनिया हमारी दरब देख रही थी विकास हो रहा था आज भाजपा की सरकार में रोजगार बढ़ने की वज़ाए घट रहा है, महंगाई बढ़ रही है, छोटे व्यापारी परिशान है, उन्होंने कहा असलियत यह है कि यदि भाजपा है तो 45 साल में सबसे ज्यादा महंगाई मुम्किन है चुनावी रणीतिकार और जीडियों के उपाल देक्ष परशांत किशोर आप आमादमी पार्टी के लिए काम करेंगे, इसकी जानकारी खुद दिल्ली के मुख्य मंतरी अर्विन केजरिवाल ने ट्विट कर दी, केजरिवाल ने कहा कि परशांत किशोर ने कई राजपार्ट आपकी बार 66 के पार, आपको बता दे कि फरवरी 2015 में हुए दिल्ली वधान सफ़ा चुनाव में आमादमी पार्टी को 70 में से 60 सीटो पर जीत मिली थी नागरिक्ता बिल के खिलाब उगोत्तर में बवाल और हंगामे के सांथ देश के अलाग-अलाग हिस्सों में भी विरोध प्रदर्शन जारी है, असम त्रिकुरा में सेना पैनात है और कर्फ्यू भी लागू है, अलाकि असम में फिलाज शांती की खबर है गुवाटी में आज सुवन नौ बजे से शांथ चार बजे तक के लिए कर्फ्यू में ढील दी गई है जिबके मोबाईल इंटरनेट और मैसेजिंग सेवा अभी भी बंद है नागरिक्ता संचोधन कानूं के विरोध में बड़े प्यमाने पर विरोध प्रदर्शन के बाद गुरुवार शां से ही इंटरनेट सेवा महाँ बंद कर दी गई थी जम्मु किश्मीर, उत्राखंड और हिमाशल प्रदेश में बरबारी जारी है दो दिनों से तीन राज्यों में जोर्दार बरपारी पड़ रही है बरबारी की चलते लोगों को काफी परिशानी हो रही है बरबारी की वज़े से चमबा, उत्तरकाशी, टीरी, चमोरी, रुद्रब्रियाग और दहरादूल समेट कई जिलों में आर्थी स्कूलों को छुट्टी दी गई है बुलिटिन में फिलाल इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें न्यूज इंडिया झाल इंडिया